नमश्कार दोस्तों मेरा नाम है जितेंद्र और हम आज unboxing करण वाला है एक वेक्यूम Quiner जो डिवाली वाली says hire में से हमने हमारी कई कार के लिए कर से मगला आया है यह यह आपको लेना चाहिए ने ले प्लीज जहन किजिएगा उसके लिए अभी से आपको थैंक्यू सो मच गो मेकेनिक ब्रैंड है इस्टा इसका नाम है गो मेकेनिक वेक्यूम क्लीनर प्रोटोन 6000 इसका नाम क्लीर नहीं था इसलिए मैंने आपको पहले बताया नहीं इनको रख देते हैं साइड में सीधा चलते हैं बॉक्स के अंदर इसके साथ आई एक केबल जिससे अपने इसको अपनी कार से कनेक्ट कर पाएंगे तो सबसे पहले मैं वही कर लेता हूँ अपनी कार से इसे कनेक्ट कर लेता हूँ ताकि यह और उन्हों सुके और इसके दुरान में आपको बतायता हूँ यह इसके साथ मिला है और एक इसके साथ अटेश्मेंट आया है यह ताकि यह ब्रस भी हो सके और साथ ही साथ उड़ते होए मिट्टी को यह और अपने अंदर प्रिंसे ले इसके बाद आ सकता है आजाया दा हमारा यह नॉर्मल जो थोड़ी तंग जगे होती है वहाँ पे गुसके यह रैक्यूम कि अपनी कार को बिना स्टार्ट किये कभी कोई भी पावर अक्सेसरी दा अपनी कार में ना लगाएं अधा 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 नेक्ट हो चुका है लाइट आ चुकी है एक बार कनेक्ट चालू करते हैं तो जैसा कि आप सबने अभी देखा इसमें यहां पर एक लाइट भी है अंधेरे में कभी अगर अपन इसको क्लीन करते हैं कार को तो उसके लिए लाइट का इसके अंदर आप्शन है जो मुझे पता नहीं था एक्चुली और यह काफी अच्छा लगा मुझे यह देखिए एक बार आपको चला के दिखाते हैं क्या उप्शन है और यह इसको खोलने के लिए जो कच्रा है यहां पर इकटा होगा उसे बाहर फेंगने के लिए यह कनेक्ट है और यह हो गया इससे कनेक्ट बगवान की देश से कच्रा भी हमारे पास खूब है यह डे टूडे मिट्टी है जो हमारी कार में हम एक रूर्ल एरिया में बेसिकली तो इस रूर्ल एलिया में लोग चड़ते हैं उतरते हैं वह जो मिट्टी है और इसने ब्योंट एक्सपेटेशन काम क्या है यह एक हजार असी रुपे के आसपास मेरे को पढ़ा है और हंड्रेट परसंट रिकमेंडेड है यह आप मिट्टी देख सकते हैं यहां पर यह इसकी मिट्टी चारो तरफ यह मिट्टी जो है जो अब यह भी इसने हमारी गाड़ी में से खीची है एक बार वापिस आपको चालू मेरी तरफ से हंड्रेट परसंट रिकमेंडेड आप लोगों को कि आप लोग इसे बाई करें और थम्स अप मेरी तरफ से थेंक्यू फोर वचिंग दी वीडियो प्लीज़ शेंग को प्लीज शेयर लाइक और सबस्क्राइब और कोई भी क्वालिटी अगर हमारे तरफ से मिस्टेक होती है तो उसको प्लीज प्लीज माफ कर दें और थैंक्यू सो मच बाई